अस्सालाम वालेकूं मेरे नाम अब्दुलादी है और आज हमनेंगे मचली का सलन जिसके लिए हमें चाहिए दो किलो मचली, तीन पाव प्यास, वन टीस्पून गरम सला, टू टीस्पून हल्दी, चुटकी बार नमक, वन टीस्पून कुट्योई लाल मिर्च, टू वन टीस्पून कुट्योई सब्द मिर्च, वन टीस्पून अधर कोर्लेस्ट का पेस्ट, चाट माटर और थोड़ा से दनिया, आप सोच रहोंगे इतनी ज्यादा हल्दी, लेकिन हाफ हल्दी मैं विश्के उपर लगाऊंगा, और हाफ हल्दी मिसाले में जाएगी, बनाना शुरू करते हैं, पहले मचली का मसाला बना लेंगे, बिसम्राइब तेर हलका सा गरम हो गया है, अब हम इसने प्यास डालेंगे प्यास हाफ प्रई हो गए है, अब हम इसमें अधरों को और लेसन का पेस्ट डालेंगे, जोके वान टेबल स्पून है, और इसे मजीद बून लेंगे, प्यास ज्यादा थे, इसलिए 6-7 मिन्ट लगे है भूनने में, अब ये अच्छे से भून गया है, अब हम इसमें मिक्स करेंगे, कुटि हुए सबस मिर्च, गरम मसाला, हल्दी, नमक, कुटि हुए लाल मिर्च और हुष्ट दनिया, मिक्स कर लेंगे, बहुत ब्यारी है, माशायला, अब हम इसमें टुमाटर डालेंगे, और दो-ती मिन्ट तक ढाप लेंगे, ताके टमाटर गल जाए, मसाला हमारा त्यार है, अब हम मचली को शेल फ्राइ कर लेंगे, एक पैन में हम लेंगे, थोड़ा सा आई, तेल गरम हो गया है, मचली डालेंगे, मिन्ट तो-त्त कि इसका चिल्का उतार लेंगे और प्राई करने का मक्सद भी यही था मचली प्राई भी हो गया और इसका चिल्का भी उतार दिये अब हम इसको साथ साथ मिसालने में डालते जाएंगे एहत्याद से डालेंगे तके तूटे ना आदा दिये डालके पाँच-दस में डापलेंगे बखादेंगे ताके मसाला और मचली यक जवान हो जाएंगे मचली हुमार इत्यार है अब हम इसको डिश उट कर लेंगे मचली का सालेंग बहुत अच्छा बने है मचली मुझे बहुत पसंद है आपको पसंद है तो कमेंट करें मेरे चनल को सब्सक्राइब करें अल्ला हाफीज